और इस वक्त एक बड़ी खबर है दिल्ली NCR के नौईडा से हरान करने वाला एक वीडियो सामने आए जहां मामूली स्क्रैश के बाद गुस्साए कार चालक ने दूसरे युवक को कार से रौन दिया और कुछ देर तक कहां सुने के बाद एक के बाद एक तीन शक्स कार में देखा गया है लगातार उसका इलाद जारी है लेकिन आप देखिए किस तरह से ये पूरा घटना करम पेश आया दरसल ये पूरा मामला एक स्क्राच से शुरू हुआ था तो ये तस्विर आप देख रहे हैं जिसमें आप देख सकते हैं कि एक I-20 कार है और इस I-20 कार में कुछ युवक सवार होते हैं क्योंकि सामने जो गारी है उस गारी में दूसरे युवक सवार थे उनके साथ बहस हो रही थी उसके बाद देखी ये लोग बैठते अपने i20 कार में सफेद रंकी और उसके बाद जिससे बैस हो रही थी उसको वो गाड़ी से उड़ाते हुए रौनते हुए निकल जाते हैं और जो युवक वहाँ पर खड़ा था देखी कि उचलते हुए उचलते हुए वो काफी दूर को कुछला गया है उसकी गाड़ी से जिन युवकों ने कुछला है उनकी गाड़ी पर लग गया था और किस तरीके से विवाद हुआ कहा सुनी हुई उसके बाद आक्रोशित युवक गाड़ी में बैठे सफेद रंकी गाड़ी और आगे खड़ी गाड़ी और साइड में युवक पर वो चड़ा के सीधे अपनी गाड़ी को आगे लेकर भाग गया गनिमत ये रही कि वहाँ पर और भी लोग मौजूद थे देखे ट्राफिक भी रुग गया बाकी लोग भी इस पूरे घटना करम को देख रहे थे कि दरसल हुआ क्या शायद किसी को समझ ही नहीं आ जहां पर स्क्रैच लगा दोनों में बहस हुई दूसरी वाली गाड़ी में आप देख सकते हैं जो आगे गाड़ी है उसमें दो लोग सवार थे जिसमें से एक युवक को ये पीछी वाली जो गाड़ी थी इसमें जो लड़के बैटे थे इन्होंने उड़ाते हुए आगे एक I-20 सफेद गाड़ी में सवार थे और जिस गाड़ी के साथ इनकी बहस हुई थी वो बिल्कुल उससे आगे खड़ी थी जो वेन्यू कार है उसमें दो लोग सवार थे जब बहस हुई स्क्रैच लगी थी दोनों गाड़िया रुग गए आपस में बहस होने लगी फिर व प्रैक्शन अफ टाइम का वक्त रहता है जब आप इस तरह के डिसिशन लेते बाद में आपको जिन्दिगे वर पस्ताना पड़ता है देखिए क्योंकि अब यह सलाकों के पीछे हैं तो यह तस्वीरे लगातार हम आपको दिखा रहे हैं नॉइडा से तस्वीरे सामने आई हैं जहां रोड रेज के मामले में एक युवक को चार लोगों ने गाड़ी में सवार होकर कुचल दिया दरसल यह पूरा मामला कार में लगे एक मामूली से स्क्राच से शुरू दोनों ही पक्षों के बीच देखने को मिली और कहा सुनी के बाद सफेद गाड़ी में सवार होकर चार युवक जो आगे काली गाड़ी खड़ी है उसको जो व्यक्ति ड्राइव कर रहा था उसको कुचल कर क्यो बाहार था उसे कुचल कर सीधे आगे बढ़ गए लेकिन इस पक्षों के बीच में पहले जगड़ा हुआ और उसके बाद एक पक्ष ने दूसरे पक्ष को काफी तेज रफतार में गाड़ी चला कर काफी इंजर कर दिया जिस मामले में पुलिस ने मुकदमा दर्च करके आवशक वैधानिक कारभाई कर चार लगुक कर रफतार कर लिय जो अभी तक पता चला है इन दोनों पक्ष का शायद एक दूसरे से गाड़ी टच हो गई थी उसके बाद दोनों के बीच में काफी विवाद हुआ हाथा पाई हुई और एक पक्ष ने दूसरे पक्ष को काफी तेज रफतार में गाड़ी चला कर इंजर कर दिया जो आदम जंबीर है और इस मामले में एक वीडियो भी सामने आया है जिसको देखते हुए हमने मामले में 307 IPC धारा की वृद्धी भी की है और इस मामले में चार अभी तक गिरफतार किये जा चुके हैं और जिस गाड़ी को यूज करके घटना की गई है वो भी हमने वरामत दूसरे और नॉड़ा में जिस जगह में वारदात हुए है वहाँ पर हमारे संग्वादाता अतुल भाटिया पहुंचे और उन्होंने एक रिपोर्ट भेजिया आपको दिखाते हैं पहले एक गाड़ी टकर मारती है बहस जो है वो दिवाकर मोटवानी के साथ होती है और उसके कुछी समय बाद एक गाड़ी जिसके अंदर नवीन अवाना नाम का शक्स अपने तीन साजियों के साथ मौजूद था वो दिवाकर मोटवानी को गाड़ी से उड़ा देता है औ नवीन अवाना जो है गाड़ी से टकर होती है उसकी दिवाकर मोटवानी की और उसके बाद काफी देर तक बहस होती है और बहस होने के बाद जो जो नवीन अवाना है वो अपनी गाड़ी से तेज गाड़ी से हिट करता है और वीडियो के अंदर वाइरल वीडियो के अंदर कि इसके देखा जा सकता है कि जो दिवाकर मोटवानी वह उपर तक हवा उचलते हैं उसके बाद नीचे गिरते हैं जिसके बाद जो उनके साथ युदे इसको कॉल करता है, पुलिस मौके पर पहुंचती है, और जो दिवाकर मोटवानी है, उनको अस्पताल में भरती कराया जाता है, जहांपर उनकी हालत काफी सीरेस बनी हुई है, और जो वीडियो वाइरल हुआ है, उसके आप देख सकते हैं, और उससे पहले ही घटना होती है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, गमले जो यहाँ पर जो वाइरल वीडियो के अंदर दिख रहे हैं, पहले यह येलो जो है वो गमला है, उसके बाद एक ग्रीन गमला है, और ठीक इस गमले के पीछे एक शक्स जो है, वो अपनी गाड़ी के अंदर मौजूद था। कि दोनों ही जगे पर जो आरूपी थे, वो पुलिस की गिरफ्त में हैं, जहाँ पर आप देख रहे हैं कि जिसरतर ब्रजेश को मारा पीटा गया था, बाउंसस ने मारा था, उसमें सभी की गिरफ्तारी हो चुकी है, उसमें जो एक शक्स फरार चल रहा था, उसे भी पुल इंडिया टीवी हर वक्त हर जगे डाउनलोड करने के लिए सर्च करें इंडिया टीवी न्यूस, गूगल प्ले स्टोर या अप स्टोर पर